नमस्कार, जी कैपिटल में आपका स्वागत है। आज है 16 सितंबर और आपके लिए एक नई वीडियो। फ्रेंड्स, आज बात करेंगे आलोक इंडस्ट्रीज के क्वार्टर वन के नतीजों और रिटेल निवेशकों के जेब तराशी के ऊपर, तो बने रहिए वीडियो में अंत तक। फ्रेंड्स, आलोक इंडस्ट्रीज के ऊपर तीन दिन पहले हमने एक वीडियो बनाई थी जिसका थंबनेल था आलोक इंडस्ट्रीज अब की बार एट द रेट साठ के पार, quarter one result on fifteenth September. तो फ्रेंड्स, इस वीडियो में हमने बताया था कि इसके नतीजे निगेटिव आने की सूचना थी। व्यूअर्स में से एक दो ने कमेंट्स किया, वह सुनकर आप हंसे बिना नहीं रह सकते। एक ने सुझाव दिया कि आप ज्योतिष शास्त्र में हाथ आजमाइए, तो दूसरे ने कहा कि आपकी कहानी अलग ही चल रही है। फ्रेंड्स, उनकी बातों में व्यंग था, किंतु भाषा मर्यादित थी, अतः उनके ऊंचे संस्कारों के लिए उन्हें बहुत बहुत धन्यवाद। फ्रेंड्स, इस वीडियो में मैंने बताया था कि कंपनी को लॉस होगा जो हुआ। फ्रेंड्स, लॉस प्रॉफिट किसी भी कंपनी के बिजनेस का पार्ट एंड पार्शियल है, कोई नई बात नहीं है। प्रॉब्लम वैसे निवेशकों में है जो सोचते हैं कि कंपनी के शेयर प्राइसेस प्रतिदिन पाँच प्रतिशत की अपर सर्किट लगाती रहे और महीने में अपना पैसा दो गुना से तीन गुना होता जाए। फ्रेंड्स, जब आप इस मानसिकता के कारणों की विवेचना करेंगे तो पाएंगे कि सच मायने में ऐसे रिटेल निवेशकों को इस आत्मघाती मानसिकता को निर्मित करने के लिए यूट्यूबर का पूरा गिरोह समेत मीडिया के कई साधन जिम्मेवार हैं, जो किसी शेयर को इसलिए खरीद लो या होल्ड करो बोलते हैं कि थोड़े दिनों में आपके पैसे कई गुना बढ़ोतरी कर जाएंगे, चाहे उस कंपनी के व्यापार के बारे में उन्हें कोई सूझबूझ हो या नहीं हो। और फिर जब एक भोला भाला रिटेल निवेशक ऐसे वीडियोज या न्यूज़ डेली देखता है तो हिप्नोटाइज होकर पैसे लगा बैठता है और फिर क्या फील करता है बाद में, वह आप सबसे अधिक कोई नहीं जानता। फ्रेंड्स, यूट्यूबर को क्या चाहिए? व्यूज, लाइक, सब्सक्राइब। तो फ्रेंड्स, जो यूट्यूबर इथिक्स का पालन करते हैं, आपको आगाह करते हैं या नकारात्मक कंपनी में होने वाली कोई बात बताना चाहते हैं या उसके प्राइस ट्रेंड को रुकने में या उसमें कोई ठहराव आने के संकेत देते हैं, तो उन्हें तो ट्रोल किया जाता है, उनको सुना या देखा नहीं जाता। किंतु जिस यूट्यूबर का थंबनेल हो कि आलोक इंडस्ट्रीज का शेयर 500 के पार होने वाला है, अंदर की न्यूज है जिसे कोई नहीं बताएगा, माल दबा कर रखना, ऐसे वीडियोज के व्यूज घंटे में ही हजारों क्लिक को पार कर जाते हैं। तो फ्रेंड्स, ऐसी परिस्थिति में लालच में आकर के जो साधारण यूट्यूबर हैं, जो एथिक्स का पालन नहीं करते, वो इस प्रकार के थंबनेल बना करके इस प्रकार की घटिया न्यूज आपको देना शुरू करते हैं, जो एक रिटेल निवेशक को भी फील गुड कराता रहता है। तो फ्रेंड्स, घंटे में ही हजारों क्लिक को पार कर जाना किसी भी यूट्यूबर को अच्छा लगेगा, क्योंकि उसके कमर्शियल बेनिफिट की बातें हैं। तो फ्रेंड्स, ऐसी परिस्थिति में वह यूट्यूबर भी कैसे दोषी हुआ? जो रोगी को अच्छा लग रहा है, अगर वैसा ही दवा वैद्य दे तो रोगी की रक्षा भगवान भरोसे ही हो सकती है। तो फ्रेंड्स, इस पूरे प्रकरण में यूट्यूबर को दोष देना भी पूर्ण रूप से उचित नहीं लगता है। फ्रेंड्स, अब आते हैं कंपनी के शेयर प्राइसेस के ऊपर। अगर कहीं से किसी भी सूचना के माध्यम से आपको सूचित किया गया कि आलोक इंडस्ट्रीज के शेयर प्राइसेस में अच्छी खासी गेन हो सकती है, तो एक रुपये चालीस पैसे से लगभग साठ रुपये तक का गेन हुआ, जो लगभग चार हजार प्रतिशत का गेन है। आपको गलत क्या बताया गया था? अब आप ऐसा क्यों नहीं सोचते कि उस यूट्यूबर ने आपको बहुत सही इशारा किया था? अब आप ऐसा क्यों सोचते हैं कि एक साल में चार हजार प्रतिशत का गेन हुआ तो एक साल के अंदर अंदर दो साल से पहले पहले इसकी प्राइसेस एक सौ बीस रुपये हो जाए और आपका गेन आठ हजार प्रतिशत तक का हो जाए? फ्रेंड्स, इस प्रकार की बातें होती हैं। फ्रेंड्स, एक सौ बीस रुपया भी इसके प्राइसेस हो सकता है या होगा, किंतु समय इस कंपनी के व्यवसाय के ग्रोथ के हिसाब से लगेगा, न कि आपके या हमारे चाहने या आपके या हमारे कैलकुलेशन से लगेगा। तो फ्रेंड्स, कंपनी और उसके शेयर प्राइसेस आज भी एक साल के अंदर लगभग इतनी गिरावट के बाद भी तेरह सौ चौंतीस पॉइंट जीरो नाइन परसेंट के रिटर्न दे रहे हैं। तो फिर कंपनी गलत कैसे है? फ्रेंड्स, इतना मंथन करने के बाद जो चीजें निकल कर आई वह यह कि यूट्यूबर भी सही, क्योंकि उन्होंने एक अच्छे अवसर की ओर आपका ध्यान आकर्षित किया। कंपनी भी अच्छी, जिसने कम समय में ही इतनी जोरदार हिस्टोरिकल रिटर्न दिया। तो फिर कमी कहाँ रह गई? फ्रेंड्स, कमी है रिटेल निवेशकों के तुरंत अमीर बन जाने की मानसिकता में। वारेन बफेट को भी वारेन बफेट बनने में पूरे ही सत्तर साल लगे। तो फ्रेंड्स, हम क्यों ऐसा सोचते हैं कि हम एक या दो साल में ही कोई तुक्का लग जाए और हम अमीर बन जाएं? फ्रेंड्स, ऐसा होता होगा, किंतु इस राह पर चलने वाले अधिकतर लोग ठगी के शिकार हो जाते हैं और बाद में हाथ मलते रहते हैं। तो फ्रेंड्स, आलोक इंडस्ट्रीज में ऊपरी स्तरों पर जिन भी निवेशकों ने निवेश कर बैठे हैं, वो लोग मेरी बात को अपने दिल के अधिक करीब पा रहे होंगे। फ्रेंड्स, आलोक इंडस्ट्रीज के क्वार्टर फोर के रिजल्ट में भी एक्चुअली लॉस था, किंतु निवेशक भड़क कर भाग नहीं जाएं, इसके लिए एक्स्ट्रा आइटम की मदद से प्रॉफिट का प्रोविजन किया गया था। अगर एक्स्ट्रा आइटम नहीं होता तो क्वार्टर फोर में भी लॉस ही बुक होती।
फ्रेंड्स, इसको उदाहरण से अगर समझा जाए तो आइडिया वोडाफोन ने कोई डिफ़ॉल्ट नहीं किया था, फिर भी उसके लेंडर आईडीएफसी फर्स्ट बैंक ने 1200 करोड़ की प्रोविजनिंग अपने बैलेंस शीट पर कर दी थी। मतलब मान लिया था कि यह 1200 करोड़ रुपए मेरे डूब गए और इस प्रकार से उसने अपने बैलेंस शीट पर इसे लॉस के रूप में बुक कर दिया था और उस क्वार्टर में उसे उतना नुकसान दिखाना पड़ा। किंतु वोडाफोन आइडिया ने अगले क्वार्टर में अपनी भुगतान जारी रखी तो बैंक को यह अधिकार है कि बैलेंस शीट से 1200 करोड़ की प्रोविजनिंग को हटाकर बैंक की प्रॉफिट कॉलम में उस 1200 करोड़ रुपए को डाल दे और 1200 करोड़ रुपए की प्रॉफिट बढ़ा ले। ठीक यही खेल साहब ने पिछले क्वार्टर के रिजल्ट में किया था और कंपनी प्रॉफिट वाले रिजल्ट लेकर के आई थी और लोग टूट पड़े कि कंपनी में अभी भी जान बाकी है। फ्रेंड्स, आपको पता ही होगा कि अब 115.32 करोड़ शेयर और बढ़ा लिया गया है। फ्रेंड्स, ये शेयर्स अलग से अलॉट किए गए हैं। अब कुल शेयरों की संख्या और बढ़ गई है, तो आप खुद समझ सकते हैं कि आपके शेयर प्राइस की एक्चुअल वैल्यू घटेगी या बढ़ेगी। तो फ्रेंड्स, वीडियो काफ़ी लंबा होते जा रहा है। आलोक इंडस्ट्रीज भी अन्य टेक्सटाइल कंपनियों की जैसी एक कंपनी है जो डूब गई थी, जिसका बिजनेस खत्म हो चुका था, उसे धीरे-धीरे रिवाइव होने में टाइम लगेगा, किंतु अगले 2-3 साल में धीरे-धीरे निवेशकों को जितना प्रॉफिट होता, एक हाइप क्रिएट कर 6-8 महीने में ही इसे पूरी तरह से निचोड़ लिया गया है और इसे पचा लिया गया है। लेकिन फ्रेंड्स, एक बात जो मैंने अपने इससे पहले वाली वीडियो में बताया था कि अब की बार एट द रेट 60 के पार अगर आलोक इंडस्ट्रीज के शेयर प्राइसेस को ऊंचाई तक जाना है तो नए कोविड नाइन्टीन के दौरान वाले फैशन के हिसाब से इसे लॉस वाला क्वार्टर वन का रिजल्ट देना मांगता है, क्योंकि आजकल यही ट्रेंड चल रहा है कि जिसका रिजल्ट खराब उस शेयर में नई हाई लगती है। मुझे लगता है कि 6-7 हजार करोड़ के मार्केट कैप वाली कंपनी ने दस हजार करोड़ की लॉस कर डाली और वह भी मात्र एक ही क्वार्टर में, इसलिए इसमें लोअर सर्किट लगा है और निवेशक डर गए हैं। अगर हल्का फुल्का लॉस हुआ होता तो जरूर साठ रुपये की तरफ ये दौड़ रहा होता। कंपनी अच्छी है, किंतु अब साठ रुपये के लिए एक साल से अधिक वेट करना पड़ सकता है। वैसे मार्केट है, कुछ भी असंभव नहीं है। तो फ्रेंड्स, यह रही मेरी तरफ से एक पीस ऑफ इंफॉर्मेशन। इस इंफॉर्मेशन के आधार पर आप अपनी रिसर्च करें, आप अपनी स्टडी करें और हमारे वीडियो के अंदर अगर आपने कोई कमी देखी तो बहुत शालीनता के साथ अपने कमेंट्स में लिख सकते हैं और हम अपनी त्रुटि को सुधारने के लिए सदैव तैयार हैं और आपके की गई आलोचनाओं का हम स्वागत करते हैं। तो फ्रेंड्स, वीडियो अगर पसंद आई हो तो कमेंट्स करें, लाइक शेयर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन बटन प्रेस करना ना भूलें ताकि ऐसी इंफॉर्मेटिव वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंचे। जय हिंद, जय भारत।